Hello everyone, I am Ankit Kumar and I welcome you all to Education Circuit and I hope your preparation for AFCAT examination would have been going on very well. Okay okay, और देखो अब दिन बहुत कम है तो ऐसे में आपको बहुत समझदारी से और स्मार्टनेस के साथ में काम लेने की ज़रूरत है। ओके, यदि आप विदाउट स्मार्टनेस यदि ऐसे ही भेड़ चाल से तैयारी करते हैं तो आपका एग्ज़ाम ये क्लियर होना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन यदि आप थोड़ी समझदारी से काम करते हैं, थोड़ा समझदारी से आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं तो आप कम टाइम में भी बहुत अच्छे से इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हो by scoring very good marks. Okay, तो आज जो हम बात करने जा रहे हैं, हम ये बात करने जा रहे हैं कि हमको ये इस कम टाइम में ऐसे कैसे तैयारी करनी चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, कहाँ से पढ़ना चाहिए, जिससे कि हम ये कम टाइम में भी 200 प्लस स्कोर कर सकें, राइट। देखो जैसे जैसे एग्जाम नियर आता हुआ जा रहा है, करीब आता हुआ जा रहा है, और जब हम अपने सिलेबस पर नज़र डालते हैं तो हमको ये लगता है कि ये भी छूट रहा है, ये भी छूट रहा है, ये भी मिसिंग है, ये भी मिसिंग है, और जो मिसिंग होता है ना, हम उसको कवर करने के चक्कर में लग जाते हैं। ओके, और यही हमारी ब्लंडर मिस्टेक होती है, यही हमको लेकर डूबती है, राइट। और देखो हमको सबसे ज़्यादा जो डर सताता है वो किस चीज़ का सताता है, जो हमारे लिए डिफिकल्ट टॉपिक होता है ना, जो हमारा वीक पॉइंट होता है, वो हमको सबसे ज़्यादा सताता है, ठीक है। उसी का हमको डर लगा रहता है और वही हमारे दिमाग पर घूमता रहता है कि अरे यार अभी सिनोनियम्स और एंटोनियम्स बच रहे हैं, अभी मैथ का ये वाला टॉपिक बच रहा है, अभी ये वाला टॉपिक बच रहा है, राइट। तो देखो मैं आपको ये बताऊं, स्मार्टनेस और हार्डवर्क में यही डिफरेंस है। स्मार्टनेस के साथ में बच्चे कम टाइम में कम तैयारी के साथ में भी अच्छा स्कोर करके इस एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं। लेकिन जो लोग ओनली हार्डवर्क करते हैं, स्मार्टनेस के साथ में काम नहीं करते, वो काफ़ी मेहनत करने के बाद में 2-3 महीने की मेहनत के बावजूद भी इस एग्जामिनेशन की इवन कट ऑफ तक क्लियर नहीं कर पाते हैं, राइट। तो आपको ये बात समझने की जरूरत है। So today we will discuss these all things that how to prepare for AFCAT examination to crack it in first attempt by scoring very good marks, ठीक है। देखो यदि आप ये पूरा सिलेबस कवर करने के चक्कर में लग रहे हैं अभी, तो आप बहुत बड़ी ब्लंडर मिस्टेक कर रहे हैं, राइट। पूरा सिलेबस कवर ना करो, किसी ने नहीं बोला है आपको कोई ट्रॉफी नहीं मिलने वाली है कि भाई आपने पूरा सिलेबस कवर किया है। कोई नहीं बोल रहा आपको 300 में से 300 नंबर लेकर आने, ठीक है। 250 नंबर लेकर आने वाला बंदा भी स्क्रीन आउट होकर बाहर आ जाता है पहले दिन ही एसएसबी में, ओके। और जो जस्ट कट ऑफ क्लियर करने वाला बंदा होता है वो ऑफिसर भी बन जाता है बाद में जाके, ठीक है। एसएसबी भी क्लियर करता है, मेरिट भी क्लियर करता है, सब कुछ क्लियर करता है, ओके। तो आपको अपना टारगेट ऐसा रखना चाहिए जिसमें कि आपको ज़्यादा जान भी ना झोंकनी पड़े और वो आपको मेरिट में भी बचा कर रखे, सेव करके रखे, ओके। इस तरीके से आपको काम करना है। अब देखो माना यदि सवा दो सौ नंबर आपको लेकर आने हैं, तो सवा दो सौ नंबर लाने के लिए आपको ओनली 75% सिलेबस कवर करने की ज़रूरत है, ओके। वो 25% यदि आप ना भी करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो ये 75% कर रहे हो ना, ये आपका फिर अच्छे से तैयार होना चाहिए। इसका आप रिवीजन करो ज़्यादा से ज़्यादा। सिलेबस को कंप्लीट करने की बजाय आप जितना आप तैयार कर रहे हो उसको आप अच्छे से तैयार करो by doing revision again and again. Revision is the mother of learning and practice makes a person perfect, okay. Practice करो और रिवीजन करो, ये करो, लेकिन जितना कर रहे हो ना उसको अच्छे से तैयार करके जाओ। यदि आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है, वोकेबुलरी अच्छी नहीं है, तो सिनोनियम्स और एंटोनिम्स यदि नहीं हो रहे हैं तो उनके ऊपर आप अपना टाइम मत बिगाड़ो, उनको उन 25% में छोड़ दो। और देखो यदि आप तैयारी ना भी करके जाओगे ना उनकी, तो भी माना यदि आठ आते हैं तो आठ में से दो तीन तो आप फिर भी कर लोगे। अब देखो आपको क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है ये हम कवर कर लेते हैं, ये डिस्कस कर लेते हैं। देखो ये आपके AFCAT के एग्जामिनेशन के जो चारों सेक्शंस हैं ये उनके नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, इस हिसाब से डिवाइडेड है। मैथ में आ रहे हैं अठारह क्वेश्चन, रीजनिंग में बत्तीस, इंग्लिश में पच्चीस और जीके में पच्चीस। अब देखो जीके में भी ये पच्चीस में से सारे पच्चीस के पच्चीस सही करना ये भी एक बहुत डिफिकल्ट टास्क है। इंग्लिश में भी पच्चीस में से सारे पच्चीस सही करना ये भी एक डिफिकल्ट टास्क है, लेकिन रीजनिंग में आप बत्तीस में से बत्तीस सही कर सकते हो, ठीक है। Reasoning is such an easy portion where you can perform very well. और देखो पूरे पेपर का वन थर्ड पोर्शन जो है ना वो ओनली ये रीजनिंग ही कवर कर रहा है, राइट। देखो हम पिछहत्तर परसेंट की बात कर रहे थे, ये पिछहत्तर परसेंट में अराउंड थर्टी टू परसेंट तो ओनली रीजनिंग से ही है, राइट। तो बचा कितना, फोर्टी थ्री परसेंट, उसमें बाकी के तीन सेक्शन हैं आपकी, जीके है, इंग्लिश है और मैथमेटिक्स है। ओके, तो सबसे पहले तो आप रीजनिंग को तैयार करो, अच्छे से करो। अब देखो ऐसे टाइम पे ये मत पूछना कि जी बेस्ट बुक कौन सी है। अब ये बेस्ट बुक वाला टाइम नहीं, आप कोई सी भी ले लो। मैं आपको बहुत लंबे समय से बोलता हुआ आ रहा हूँ कि भाई आप AFCAT के एग्जामिनेशन के लिए यदि कुछ भी नहीं तो अरिहंत तो ले ही लो, अरिहंत की जो रीजनिंग है वो कर लो तो आपकी रीजनिंग बन जाएगी। और देखो रीजनिंग की मैं स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ, आपके AFCAT के एग्जामिनेशन में जो भी रीजनिंग का सिलेबस है, जितने भी टॉपिक्स हैं, उनको सबको मैं बहुत अच्छे से उनका बेसिक से उनका कॉन्सेप्ट क्लियर करा रहा हूँ और उनकी प्रैक्टिस भी करा रहा हूँ। जो लोग फॉलो कर रहे हैं उनको पता है। और इस रीजनिंग को हम अगले सात आठ दिन में खत्म कर लेंगे, पूरा रीजनिंग भी और MATHEMATICS भी। ओके, तो यदि आपने ये क्लासेस अभी तक नहीं देखी हैं तो जरूर देख लेना, राइट। इन क्लासेस को देख के आपको फिर कोई दिक्कत नहीं होगी रीजनिंग के किसी भी टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने में। और देखो ये जो MATHEMATICS है, MATHEMATICS में भी आपको ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। और जिनकी कमज़ोर है MATHEMATICS तो भाई उस पर ज़्यादा आप पूरा फोकस उस पर ही मत देना। देखो हर कैंडिडेट का कुछ स्ट्रॉन्ग पार्ट होता है और कुछ वीक पॉइंट होता है, लेकिन हम क्या करते हैं, हमारा जो सारा फोकस रहता है ना वो हमारे उस वीक पॉइंट को स्ट्रॉन्ग बनाने में लगा रहता है। अब बेटा तुम ही बताओ, जो आपका वीक पॉइंट पिछले बाईस तेईस सालों से है, जिस वीक पॉइंट को आप पिछले बाईस तेईस सालों में स्ट्रॉन्ग पॉइंट में नहीं कन्वर्ट कर पाए हो, उसको अब आप ये पंद्रह बीस दिन में कन्वर्ट कर लोगे स्ट्रॉन्ग पॉइंट में? बताओ अब आप उसमें ऐसी कैसी पीएचडी कर लोगे कि भी आपका उस पर एकदम मास्टरी हासिल हो जाएगी आपको? बताओ इज इट पॉसिबल? तो ये बताओ कंप्लीटली बेवकूफ़ी है या नहीं? भाई आपको किसने बोला कि आप सारे सिलेबस को कवर करके जाओ? कोई आपका ये कोई टेस्ट थोड़ी हो रहा है कि भाई आपने कितना सिलेबस कवर कर रखा है, ठीक है। वो तो मैं नंबर देखे जाएंगे कितने नंबर आपके कट ऑफ से ऊपर होने चाहिए। तो आप सबसे पहले वो करो ना जो आपके, अ, कमांड में है, जो आपकी पकड़ में है, जो ईजी है। फॉर एग्जाम्पल आपके लिए इंग्लिश ईजी है तो सबसे पहले आप इंग्लिश को करो, राइट। फॉर एग्जाम्पल आपके लिए रीजनिंग ईजी है, और देखो रीजनिंग तो सभी के लिए ईजी होनी चाहिए, और यदि नहीं है तो उसको ईजी मैं करवा रहा हूँ। ऐसे ही मैं MATHEMATICS को बहुत अच्छे से कवर करवा रहा हूँ। इसके हर टॉपिक को जो आपके AFCAT के सिलेबस में है, हर टॉपिक पर जितने भी टाइप के सिनेरियोज बनते हैं, जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, उनको बहुत डिटेल में समझाया गया है। यदि वो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो मेरे कहने से आप उनको एक बार ज़रूर देखना, जब एग्जाम में बैठे होगे तो आपको पता चल जाएगा कि उन लेक्चर्स की क्या इंपॉर्टेंस है। ओके, देखो मैथमेटिक्स और रीजनिंग को मैं इस तरीके से कवर करवा रहा हूँ कि कोई पाँचवीं छठी क्लास का बच्चा है ना, ऐसा बच्चा जिसको मैथ बिल्कुल भी नहीं आती है, जो बहुत कमज़ोर है, उसको भी बहुत मज़ा आ रहा है और उसको भी टॉपिक समझ में आ रहे हैं। और हम ये इन दोनों को, मैथ और रीजनिंग को बहुत जल्दी अगले आठ दस दिन में हम इनको ख़त्म कर लेंगे पूरा, जिससे कि आपको रिवीजन का भी टाइम मिल जाए। तो मैथमेटिक्स को आप इस तरीके से तैयार करो। इसमें देखो जो टॉपिक्स होंगे आपके, क्या क्या टॉपिक्स होंगे, एवरेज होगा, रेशियो एंड प्रोपोर्शन होगा, प्रॉफिट एंड लॉस होंगे, टाइम एंड स्पीड होगा, बोर्ड पे क्वेश्चंस होंगे, ट्रेन पर क्वेश्चंस होंगे, ओके, टाइम एंड वर्क होगा, जैसे कि ए किसी काम को पंद्रह दिन में करता है, बी दस दिन में करता है, तो दोनों मिलकर करें तो कितने दिन में होगा। ये सारे टॉपिक्स मैंने बहुत अच्छे से कवर करा रखे हैं, तो आप इनको जरूर देखना। देखो ये जो लेक्चर्स मैंने प्रोवाइड कराए हैं, इनको देख के आपको उस टॉपिक के सभी क्वेश्चंस को सोल्व करने में किसी में भी दिक्कत नहीं आएगी, ये मैं बहुत कॉन्फिडेंस के साथ में बोल रहा हूँ। और ये सारे lectures free of cost YouTube पर अवेलेबल है। चैनल पर विजिट करिए, प्लेलिस्ट में जाइए, सभी की अलग अलग प्लेलिस्ट है, रीजनिंग की भी, मैथ की भी। और फिर जब ये खत्म हो जाएंगे उसके बाद में फिर हम जीके को भी कवर करेंगे, जहां से हर साल सेट पैटर्न के क्वेश्चंस आते हैं, राइट। तो देखो सबसे पहले तो आपको रीजनिंग तैयार करनी चाहिए। फिर यदि आपको इंग्लिश में दिक्कत है तो ये सिनोनियम्स और एंटोनियम्स को आप बाद में तैयार करना। उससे पहले जो स्टेटिक वाला जो पार्ट है ना, उसमें जिसका लिमिटेड सिलेबस है, जैसे कि कंप्रहेंशन है, उसमें आपके पांच क्वेश्चन फ्री कैसे नंबर हैं बताओ, उसके लिए कितना बड़ा सिलेबस है, राइट। उसके अलावा ग्रामर के जो हैं, जैसे कि फिल इन ब्लैंक हो गया, स्पोर्टिंग एरर हो गया, इनमें कितना पढ़ना है आपको, बस ग्रामर के रूल पढ़ने हैं, उससे सारा सिलेबस कवर हो जाएगा। लेकिन सिनोनियम्स और एंटोनियम्स तो एक ऐसी चीज़ है, पढ़ते रहो उसको, पढ़ते रहो, कोई उसकी लिमिट थोड़ी है, कितना भी पढ़ के चले जाओ आप, दो हज़ार भी करके चले जाओ तो भी कोई गारंटी नहीं है जो आप पढ़ के गए उसी में से आएगा, राइट। और इसमें देखो ये भी दिक्कत है कि भाई माना चलो एक कॉन्सेप्ट होता उससे सारे क्वेश्चन सोल्व होते, ऐसा भी नहीं है। जैसे मैथमेटिक्स में होता है कोई टॉपिक है उसका कॉन्सेप्ट है, यदि आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया तो फिर कोई भी क्वेश्चन दे दो, हर क्वेश्चन बन जाएगा। लेकिन सिनोनियम्स और एंटोनियम्स में ऐसा है क्या? ये तो भाई देखो वो है जो आपने ऑब्जर्व किया अभी तक, ओके। और यदि आप अभी तक बाईस तेईस साल की उम्र तक सिनोनियम्स और एंटोनियम्स पर अच्छी पकड़ नहीं बना पाए हो तो आप दस दिन में क्या बना लोगे, क्या कर लोगे बताओ। उसके चक्कर में हम क्या करते हैं, जो हमारा आसान पोर्शन होता है हम उसको भी तैयार नहीं करते और डिफिकल्ट वाले पर हम अपना टाइम फूकते हुए चले जाते हैं। ना डिफिकल्ट वाला तैयार होता है, ना हमारा इजी वाला होता है, और पेपर हमारा रह जाता है, ठीक है। फिर बोलते हैं कि जी हमने खूब तैयारी करी थी, नहीं हुआ नहीं हुआ। अरे स्मार्टनेस के साथ में तैयारी करो ना, बेवकूफ़ी से मत करो उसको। आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे दो दो तीन तीन महीने तक तैयारी करते हैं तब भी वो कट ऑफ तक क्लियर नहीं कर पाते, लेकिन कुछ बच्चे ओनली पंद्रह बीस दिन की तैयारी में बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हैं, एक सौ नब्बे, दो सौ, दो सौ दस। रीज़न क्या है? ये सब चीज़ें ही रीज़न है, ठीक है। अब देखो इंग्लिश में आप सबसे पहले क्या करो, सबसे पहले आप कंप्रहेंशन को करो, उसमें आप दस बारह कंप्रहेंशन को करो, ठीक है। यदि आपने एक बार प्रैक्टिस कर ली तो फिर आप उसके फैमिलियर हो जाओगे, फिर क्वेश्चन को सॉल्व करना कैसे करना है, कैसे आंसर पकड़ना है उसको आप सीख जाओगे, तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आपके वो पांच क्वेश्चन जो होंगे वो आपके पक्के हो जाएंगे, राइट। उसके बाद में जो ग्रामर वाला पोर्शन है, देखो उसमें क्या होता है, फिल इन ब्लैंक आता है, ठीक है, और देखो स्पोर्टिंग एरर आता है, सेंटेंस के पार्ट्स आते हैं, इनमें कितने पाँच पाँच क्वेश्चंस होते हैं, तो काफ़ी नंबर की तो आपकी ग्रामर आती है। क्लोज टेस्ट होता है, उसमें ग्रामर इस्तेमाल होती है, ये सारे फ्री कैसे नंबर हैं, स्पेलिंग मिस्टेक्स होती हैं। और देखो ये सिनोनियम्स और एंटोनियम्स की बजाय तो आप सबसे पहले ये ईडियम्स एंड फ्रेजेस करो, इसमें इंटरेस्टिंग भी होता है और समझ भी आता है।
राइट। और ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है, इनको करो, इसमें चीज़ें लिमिटेड भी हैं, ऑल राइट। लेकिन सिनोनियम्स और antonyms have very vast syllabus, okay. Time बच जाए तब इनको तैयार करना, यही आपकी इसी तरीके से स्ट्रेटजी और प्लानिंग होनी चाहिए। जीके में देखो आपको क्या करना है। जीके में मैंने देखा है, अ, कुछ लोग हैं जो पढ़ा रहे हैं यूट्यूब पे, देखो कुछ भी किसी भी तरीके से गाइड कर रहे हैं, उन्होंने AFCAT कभी दिया नहीं, they don't even have idea about AFCAT examination, that which kind of questions are asked in this particular examination, और वो अपना ज्ञान पेल रहे हैं और बच्चे उनको फॉलो भी कर रहे हैं, ठीक है। तो उन बच्चों का जो रिजल्ट आएगा ना वो अंधकार में ही जाएगा, ये डिसाइडेड है। उनको ये नहीं पता क्या पढ़वाना है क्या नहीं पढ़वाना। अरे पढ़ा नहीं सकते तो कम से कम अच्छे से गाइड तो कर दो, और यदि नहीं कर सकते हो तो मत करो यार गाइड, कम से कम वो बच्चे को आप तुम मिसगाइड क्यों कर रहे हो, वो अंधेरे में क्यों धकेल रहे हो उसे, ठीक है। देखो जीके में आपको किस तरीके से पढ़ना चाहिए। कुछ लोग मैंने देखे पूरी हिस्ट्री पर लगे पड़े, नहीं, हिस्ट्री में देखो किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कि ये आपकी, अ, धार्मिक आंदोलन हुए हैं रिलीजन से रिलेटेड, बुद्ध धर्म और ये, अ, आपके जैन धर्म से रिलेटेड, ओके, इनसे क्वेश्चन बनता है। फिर ये जो आपके एम्परर रहे हैं, ये जो डायनेस्टीज़ रही हैं, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन सी डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, ये हो गया। ओके, पॉलिटी में देखो किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आर्टिकल से रिलेटेड कौन से आर्टिकल में क्या है, और ये हमारे, अ, कॉन्स्टिट्यूशन के जो सोर्सेज हैं, कौन सा सोर्स कौन सी कंट्री से लिया है, इस टाइप के क्वेश्चन। जो ऑल टाइप की बुक्स हैं, अ, जैसे कि महाभारत किसने लिखी है, पतंजलि किससे रिलेटेड है, तो इन सब चीज़ों को तैयार करो आप, इस तरीके से तैयार करो, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स तैयार करो, राइट। तो ये जो ऐसे टॉपिक्स हैं इनको इस तरीके से तैयार करो। और देखो इन टॉपिक्स को मैं आगे आने वाली क्लासेस में कवर भी करूंगा, but you should not wait for me. आपको अपने हिसाब से तैयारी करते रहना चाहिए। जब मैं करवाऊंगा वो तो करवाऊंगा ही करवाऊंगा, right. It will be addition in your preparation, लेकिन आपको तैयारी खुद से करनी ही चाहिए, ओके। और देखो जियोग्राफी में किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि अर्थ का होता है, ग्लोब से रिलेटेड कि भाई ये centre of Cancer, centre of Capricorn और इक्वेटर किन कंट्रीज से जाती है, कितने एंगल पे क्या है, इंडिया की कौन-कौन से स्टेट से पास होती है, ये चीज़, इन चीज़ों को तैयार करो आप, ठीक है। कौन सा नेशनल पार्क कहाँ पर है, राइट। और ये जो है रिवर्स, माउंटेन्स एंड लेक्स, इन सब टॉपिक्स को तैयार करो। ये सिलेक्टिव टॉपिक्स हैं, इंडिया की किसी इंडेक्स में, अ, या रैंकिंग में क्या रैंक है, इन सब चीज़ों को तैयार करो। तो इस तरीके से आपको तैयारी करनी है और फिर इनका रिवीजन जरूर करना। देखो यदि आप रिवीजन नहीं करोगे ना तो आपको ये जीके में मैंने जो चीज़ें बताई हैं ये आपको याद नहीं रहेंगी, ठीक है। जब तक आप रिवीजन नहीं करोगे तब तक ये आपके दिमाग में सेट नहीं रहेंगी। डिफेंस से देखो 3 से 4 क्वेश्चन आएंगे। डिफेंस में सबसे ज़्यादा क्या पूछे जाते हैं, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज पूछी जाती हैं सबसे ज़्यादा, ठीक है। और जो भी नई प्रोडक्शन हुई है या जो भी नई डील्स हुई हैं या जो भी हमारे, अ, वेपन्स हैं या सबमरीन्स हैं या शिप्स हैं जो अभी कमीशन हुए हैं या डीकमीशन हुए हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्पोर्ट्स में अभी ओलंपिक गेम्स हुए हैं, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ है, इसके अलावा और जो भी इवेंट्स हुए हैं उनके वेन्यूज़, कौन ने जीता, क्या जीता, कितना जीता, ये सब चीज़ें ये तैयार करो आप, ठीक है। और देखो ये जो अवार्ड्स एंड ऑनर होते हैं, इसमें जो फिल्म से रिलेटेड जो अवार्ड्स होते हैं उनको अच्छे से तैयार करो, लाइक बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला, ओके, इस तरीके से इन सब चीज़ों को तैयार करो, ठीक है। और फिर इनकी ये जितने भी अवार्ड्स हैं इन सब की एक लिस्ट बनाओ और फिर अपने दिमाग में आप इनका मेडिटेशन करो, इनका मेमोराइजेशन करो, अच्छे से इमेजिनेशन करो, तो आपको ये फिर क्लियर होते हुए चले जाएंगे। ओके, मैं भी इनको कवर करवाऊंगा वैसे, लेकिन आप पहले से तैयारी करते हुए चलो। Student should walk four five steps ahead of teacher, ठीक है। टीचर से स्टूडेंट को चार कदम आगे चलना चाहिए, टीचर का इंतजार नहीं करना चाहिए। ओके, तो देखो इस तरीके से तैयारी करनी है। जो आपका डिफिकल्ट पोर्शन है उसको बाद के लिए छोड़ो, जो आपके लिए इजी लग रहा है, जो आपको लग रहा है कि हम इसको आसानी से कर सकते हैं, पहले उसको करो आप। यही आपकी स्ट्रेटजी और प्लानिंग होनी चाहिए। और रिवीजन जरूर करो, मॉक टेस्ट जरूर लगाना, उससे आपकी एक्यूरेसी और स्पीड बनेगी और आपको अपनी औकात पता चल जाएगी उसमें कि हम कहाँ पर स्टे कर रहे हैं, तो आप उसी हिसाब से फिर आप ज़्यादा एफर्ट्स लगाओगे, ठीक है। और जो हम मिस्टेक्स करते हैं, कैलकुलेशन मिस्टेक्स करते हैं और आंसर्स को फाइंड आउट करने में, चूज़ करने में मिस्टेक करते हैं, डेटा को पढ़ने में मिस्टेक करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहीं पता चल जाएंगी और आपकी करेक्ट हो जाएंगी क्योंकि आप इन पर काम कर लोगे। So that is why mock test is very very important. और देखो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा स्मार्टनेस के साथ में काम करो and be connected with me. जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आपको ज़रूर पढ़ के जाना है because it is very very important. I am covering only those topics which are five star, जो आपको पूछे जाएंगे ही जाएंगे आपसे एग्जामिनेशन में, राइट। ये आपके पता होने ही चाहिए। देखो मैथ की सीरीज जो मैं कवर करवा रहा हूँ, मैंने पहले वो टॉपिक्स कवर कराए हैं जिनसे क्वेश्चंस हर हाल में पूछा जाना है। मैंने आपको ये सेट बता दिया, फिक्स बता दिया कि इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन आएंगे तो आएंगे तो आएंगे। ओके, तो इस तरीके से तैयारी करो। And if you have any query so you are most welcome. You can write your comment in the comment box below and you can directly make contact with me on Telegram also. I am standing with you people in your preparation and keep on studying. Don't leave any stone unturned and all the very best for your written examination and SSB. And that's all for today. Bye for now.